Gujarat विधानसभा चुनाव के पहले चरण के चुनाव प्रचार में अब कुछ घंटे बचे हैं। पहले चरण के लिए नवासी सीटों पर एक दिसंबर को वोट डाले जाएंगे। चुनाव प्रचार के आखिरी दौर में सभी राजनीतिक दलों ने पूरी ताकत झोंक दी है। सभी बड़े दलों के दिग्गज नेताओं ने Gujarat में डेरा डाल लिया है। तो वहीं आज Congress अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने भी मीडिया से बात की और Gujarat में Congress की ताकत दिखाई। वहीं PM modi भी कई रैलियों को संबोधित करते नजर आए। देखते हैं ये रिपोर्ट। Gujarat में एक और पांच दिसंबर को मतदान होना है। आठ दिसंबर को विधानसभा चुनाव के नतीजे जारी होंगे। ऐसे में जनता को अपने पक्ष में करने के लिए सभी दलों ने पूरी ताकत झोंक दी है। बड़े बड़े दावे और वादे किए जा रहे हैं। इस बीच Congress ने भी बीजेपी को बड़ा झटका दिया। Gujarat में बीजेपी के दिग्गज नेता और राज्य कैबिनेट में पूर्व मंत्री जय नारायण व्यास आज Congress में शामिल हो गए। उन्होंने Congress अध्यक्ष Mallikarjun Kharge की मौजूदगी में अपने बेटे समीर व्यास के साथ पार्टी की सदस्यता ली। इसी महीने जय नारायण व्यास ने बीजेपी छोड़ी थी। सिद्धपुर विधानसभा से चार बार के विधायक जे एन व्यास तत्कालीन मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी सरकार में कैबिनेट मंत्री भी रह चुके हैं। 2017 के विधानसभा चुनाव में व्यास Congress प्रत्याशी से चुनाव हार गए थे, जिसके चलते इस बार बीजेपी ने उनका टिकट काट दिया था। इसी वजह से वो लंबे वक्त से पार्टी नेतृत्व से नाराज चल रहे थे। Congress अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने इस मौके पर कहा कि Gujarat में सत्ताईस साल के शासन के बाद भी बीजेपी के राष्ट्रीय नेता एक बाट से दूसरे बाट घूम रहे हैं। कई राज्यों के सीएम यहां आ रहे हैं और लोगों को गुमराह करने के लिए भड़काऊ भाषण दे रहे हैं। उन्होंने कहा, राज्य में बदलाव लाने के बजाय बीजेपी ने अपने सीएम को ही बदल दिया। यहां छह साल में तीन सीएम बदले गए। इसका मतलब ये है कि उन्होंने राज्य में कोई काम नहीं किया, इसलिए PM modi को घर घर जाकर वोट मांगने पड़ रहे हैं। इधर आज PM modi भी अपने किले को बचाने के लिए चुनावी मैदान में थे। पीएम ने आज सौराष्ट्र इलाके में चार रैलियों को संबोधित किया और बीजेपी के लिए वोट मांगे। PM modi ने आज दोपहर में पालीताना विधानसभा में विजय संकल्प रैली को संबोधित किया। इसके बाद अंजार में सभा को संबोधित किया। फिर जामनगर और राजकोट में चुनावी सभाओं को संबोधित किया। PM modi के अलावा केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह भी आज पार्टी के लिए चुनाव प्रचार करते नजर आए। अमित शाह ने खेरालू, सावली, भिलोड़ा और अहमदाबाद में चुनावी सभाओं को संबोधित किया। db live ki report.